हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज बनाते हैं मेथी और बेसन की बहुत ही टेस्टी सी सबजी इस सबजी को आप चाहें तो रोटी या फिर चावल किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं सबी को बहुत ही जादा पसंद आएगी तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजेगा तो चलिए फटा फट से इससे बनाते हैं तो सबसे पहले मैंने गैस पे एक पैन में एक चमस से तेल डाल दिया तेल गरम करने के बाद उसमें आधा चमस जीरा डाला है और यहां पे मैं एक चमस से अधरक होड लैसन को क्रेस करके डाल रही हूँ इसको हम थोड़ा सा भूल लेते हैं तो अधरक लैसन भूनने के बाद यहां पे एक बंच मैंने पूरा मेथी का लिया है जिसको की अच्छे से साफ करके धोके हमने कट कर लिया है अब इसको अच्छे से एक बार इसमें मिक्स कर देंगे थोड़ा सा यहां पे नमक टाल देते हैं और इसको बढ़िया से मिलाने के बाद 2-3 मिनट के लिए हम इसे ढख के पका लेते हैं थोड़ा सा इसको सॉफ्ट तो यहां मैंने इसको ढख दिया है और देखिए मैंने इसको दो-तिन मिनट के लिए पका लिया है अब इसको बहुत ज़्यदा पकाने की ज़रुत नहीं है इतना यह ठीक है अभी गैस का फ्लेम आफ करेंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं तो इसको भी डाल दिया है और थोड़ा से यहां पे मैं धन्य की पत्या डंडी के साथ इसमें डाल रही हूं और इसको डालने के बाद हम अच्छे से बीच लेते हैं तो देखे यहां पे यह पिसके त्यार हो गया है इसको भी हम साइड में रख देते हैं और जो हमने मेथी के फ्राइ करके रखे हुए थे यह भी थोड़े से ठंडे हो गए हैं तो अब इसमें एक कप से मैंने बेसन डाल दिया है साथ ही आधा छोटी चमच से अजवाइन थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे लाल मेर्श डाल देंगे अपने टेस्ट के हिसाब से नमक भी डाल देते हैं यहां पर और आधा छोटी चमच से धन्या पाउडर और आधा छोटी चमच ही गरम मसाला डाल दिया है अच्छे से इसको मिलाएंगे और हाथ से ही हम अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका एक डो बना के तयार कर लेंगे तो अब यहां पर देखिए थोड़ा सा लंबाई में जैसे भी आपको सेफ पसंदो आप ऐसे बना सकते हैं देखे मैंने इसको आज इस तरीके से बना के त्यार किया है तो यहाँ पे एक पीस बन गया है और इसी तरीके से हम सारा बना के त्यार कर लेंगे बहुत ही असानी से बन जाता है तो यहां देखे यह बन के तयार हो गया है अभी इसको हमने स्टीम करना है तो यहां मैंने एक कड़ाई में थोड़ा सा पानी चड़ा दिया और उसमें एक चाली वाला प्लेट जिसमें की तेल लगा के उसको चिकना कर दिया और इसमें हमने इसको लगा दिया है अब इसको हम 10-15 मिनट के लिए अच्छे से पक जाने देते हैं मेडियम फ्लेम पे और इधर मैंने फिर गैस पे दूसरी कड़ाई जड़ा दी है और इसमें हम डाल देंगे तेल तेल जैसे ही हमारा गरम होगा उसमें मैंने डाला है पंच गोल्डन गलर का हो गया है इसको एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें हम डाल देते हैं जो हमने मसाला पीसा है अधरा ग्लेसन टमाटर वाला पेस्ट ये इसमें डाल देते हैं अच्छे से इसको मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद दो-तिन मिनट के लिए इसको ढ फटो एडिक और लान में बचा थे हो थोड़ी स्माइब का सबोतव देंगे तो फिर सबस्तिते दो हिर्ट नियुक्त सब्सक्राइब समय घ्ले बचा-गतने के लिए डिच में में रिक्स घुडंडandır by assists वो मैंने यहाँ पे डाल दिये, साथी नमक भी डाल दिया है, टेस्ट के हिसाब से, सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिला देंगे, मिलाने के बाद हम इसको ढखके मीडियम आज पे अच्छे से भून लेंगे मसाले को, तो यहाँ पे 4-5 मिनट के लिए मैंने मसाले को अच्छे से भून लिया है बीच-बीच में चलाते हैं और अब यहाँ पे 2 चमल से मैंने ताजी मलाई ले ली है यह इसमें डाल देंगे इसे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और मेथी में अगर हलका सबी कड़वा बन होगा तो यह से बैलन्स हो जागा बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी सबची और यहाँ पे आदा च्छोटी चमल से गरमसाला भी डाल दिया है अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और मसाला हमारा बहुत अच्छे से यहाँ भुन चुका है तो अब इसमें हम पानी डाल देते हैं तो पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं ग्रेवी आपको कितनी पतली करनी है उसे सबसे आप पानी एड़ कर सकते हैं तो यहाँ पे देखे एक से दो कप के करीब मैंने पानी डाल दिया है और अब इसको भूख के हम अच्छे से 3-4 मिनट के लिए उबाल लिते हैं तो यहां पे मैंने इसको बढ़िया حसे 4-5 मिनट के लिए अच्छे से उबाल लिया है ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है और जो हमने मेथी वाले जो बॉल बना के रखी थी ये भी देखिए बहुत अच्छे से पक गई थी तो मैंने इसको निकाल के प्लेट में रख लिया था तो इसको भी हम इसी में डाल देते हैं और अच्छे से इसको एक बार चला लेंगे थोड़ा से मैंने यहां पानी इसमें और एड़ किया है क्योंकि अभी ये इसके साथ भी पकेगा तो गाड़ी हो जाएगी ग्रेवी हमारी इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया अब इसको ढखके फिर से पांसात मिनट के लिए अच्छे से देखिए पका लिया ह सबजी हमारी बहुत अच्छे से यहां पर पक चुकी है बहुत जादा गाड़ा इसको मैं नहीं करूंगी कि यह जैसे ही धंडा होगा और सब्जी हमारी गाड़ी हो जाएगी तो यहां पर थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा धन्या मैंने इसमें डाल दिया है तो लीजे यह कि लाइक ज़रूर से करती जगा चैनल पे आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मुद्पोह पहसे जा लिएगा और साथ के साथ रैसेपी को भी ज़रूर से शेयर करती जगा तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और recipe के साथ तब तक के लिए बाई और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद